Education Jet education jet आप सभी का हार्दिक स्वागत करता है। आपकी बेहद डिमांड तथा प्यार के कारण education Jet गणित की कक्षाएं सुचारू रूप से चला रहा है, जो UP TET, C TET, MP TET, जितने भी टेट्स हैं सबके लिए और PET, SSC सबके लिए इंपॉर्टेंट है। तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। इससे बाहर आने के चांसेस नगण्य हैं, इसलिए इसे आप लोग ध्यान से पढ़ें। तो हमारा आज कंसेप्ट क्लास है, उसके बाद हम लोग क्वेश्चंस भी करेंगे। तो पहले हम लोग घात पढ़ेंगे, घातांक क्या होते हैं, करणी क्या होते हैं, ये हमारा पार्ट वन है। इसका एक पार्ट और आएगा, इसके बाद हमारा ये पोर्शन पावर, शर्ट्स और इंडिसेस खत्म हो जाएंगे। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं, जैसे अगर हम लिखते हैं इस तरीके से दो पे ये लिखा हुआ है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं आधार, ठीक, और इसको बोलते हैं घात, और इंग्लिश में इसको बोलते हैं बेस, और इसको क्या बोलते हैं, पावर बोलते हैं, या इस पे पावर होता है। तो जब भी किसी पे इस पे अगर ये तीन लिखा है तो इसका मतलब क्या होता है, दो को तीन बार हमको गुणा करना है, दो को तीन बार, दो दूनी चार दूना आठ। अब जैसे यहाँ पे दो पे एन लिखा है तो मतलब दो को हम कितने बार, एन बार हम गुणा करेंगे। जितना यहाँ पे घात होता है उतने बार हम दो को या जित किसी भी संख्या को गुणा करते हैं, ठीक है। तो इसका ये कंसेप्ट है। अब हम लोग कुछ महत्वपूर्ण सूत्र देख लेते हैं। महत्वपूर्ण सूत्र जो घातांक के सूत्र हैं ये हम देखते हैं। अगर ए पे घात एन है, ए पे घात एम है, ए पे घात पी है, इसमें आधार आप ध्यान से देखिए, सबके आधार क्या हैं, सबके आधार ए ए ए, सबके आधार हैं, लेकिन इसके घात जो है ये अलग-अलग हैं। जब आधार क्या हो, सेम हो, एक ही हो, तो घात अपने आप ही सब में क्या हो जाते हैं, जुड़ जाते हैं। तो ये घात जो है आपस में जुड़ जाते हैं। जब आ, अब इसी तरीके से अगर दो की घात तीन है और दो की घात चार है, तो इसमें क्या होगा, इसका हमने देखा आधार दो है तो घात ये जुड़ के कितने हो जाएंगे, तीन धन चार, यानी दो की घात सात बन जाएगा। अब इसको अगर ऐसे देखा जाए तो क्या होगा, दो की घात तीन का मतलब दो गुणे दो गुणे दो, और दो की घात चार का मतलब दो गुणे दो गुणे दो गुणे, तो अब देखिए तीन ये हो गए और चार ये हो गए, तो कितना हो जाएगा, दो की घात सात, यही तो हमारा आया है। तो कंसेप्ट इसका ऐसे ही चलता है। तो इसमें अगर हम इसको क्या करें, दो को तीन बार गुणा कर दिया, दो को चार बार, इसके बाद हम इसको जब जोड़ेंगे तो क्या होगा, दो के सात की घात आ जाएगी। तो यही होता है क्या, घात इसकी जुड़ जाती है, यही तो कंसेप्ट आया है। अब जैसे गुणा करने पे घात जुड़ जाती है तो भागा देने पे घात क्या हो जाती है, घट जाती है।
ये ऐसे हो जाएगा, ठीक है। तो अब जैसे दो की घात कितनी है, मान लिया पाँच है और भाग देना है दो की घात तीन से, तो क्या हो जाएगा, दो की घात पाँच माइनस तीन यानी दो की घात दो आ जाएगा। दो की घात दो कितना होता है, दो गुणे दो चार आ जाएगा। तो इस तरीके से हमारा जो है कंसेप्ट जो है चलता है। अब हम लोग देखते हैं, जैसे ए पे घात m है और उस पे भी घात n है, तो ये हो जाता है, ये घात आपस में गुणा हो जाते हैं, तो ए की घात m n हो जाएगा। अब जैसे यहाँ पे है तीन की घात दो है और उस पे भी घात कितनी है, तीन की है, तो क्या हो जाएगा, तीन की घात दो और इस पे तीन है तो ये दोनों गुणा हो जाएंगे, तो तीन की घात कितनी हो जाएगी, तीन दूना छः हो जाएगी। तो क्या होता है, घात पे घात अगर होता है तो क्या आपस में गुणा हो जाते हैं। अब जैसे ए पी घात कितनी है, एन की है, तो इसको अगर हमको क्या करना है, एक बटे के रूप में हमको लिखना है, एक बटे अगर हमको लिखना है तो हम कैसे लिखेंगे, ये हो जाएगा ए की घात माइनस एन, और अगर ए की घात नीचे एन लिखा है तो ऊपर ले जाएंगे तो माइनस एन हो जाता है। तो नीचे घात से अगर ऊपर ले जाते हैं तो माइनस में हो जाता है, ऊपर से नीचे लाते हैं तो क्या हो जाता है, प्लस वाला माइनस में घात हो जाएगा। अब यह क्या है, नीचे माइनस का घात है तो ऊपर ले गए तो क्या हो जाएगा, धनात्मक हो जाएगा। जैसे एक पे ये है दो की घात माइनस तीन है तो ऊपर ले आएंगे तो दो की घात तीन हो जाएगा। इसी तरह क्या है, ए पे घात अगर तीन है, इसको अगर हम नीचे ले जाएंगे, मान लिया ये दो की घात तीन है तो इसको हम नीचे ले जाएंगे तो दो की घात माइनस तीन हो जाएगा। तो यही होता क्या, ऊपर से नीचे लाने पे घात क्या हो जाते हैं, धनात्मक ऋणात्मक हो जाएगा, ऋणात्मक धनात्मक हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से ये हमारा हो जाता है। अब हम लोग आगे देख लेते हैं। अब देखिए ध्यान से, ए की घात माइनस है तो इसको अगर हम नीचे लेके आ जाएं तो क्या हो जाएगा, ए की घात धनात्मक हो जाएगा, और ये नीचे वाले को ऊपर ले जाए तो ए की घात ये क्या हो जाएगा, ऋणात्मक है तो ऊपर गया तो धनात्मक हो गया, तो यानी क्या हो गया, चेंज हो गया ना, उल्टा हो गया, ये इस तरीके से ये हो जाएगा। अब जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, भागा है ना तो इसको हम m माइनस एन भी तो लिख सकते हैं, तो यही तो आ जाएगा इसका आंसर, ठीक है। अब हम लोग आगे देखते हैं। अब किसी भी संख्या पे अगर घात उसका शून्य है तो उसका मान एक होता है, ये आपको ध्यान से रखना है कि जो भी किसी भी संख्या, चाहे वो ऋणात्मक हो या धनात्मक हो, अगर उस पर घात शून्य का है तो उसका मान एक होता है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। अब जैसे मान लिया दो की घात तीन है और इसको हम दो की घात तीन से भाग दे रहे हैं, तो इसमें क्या होता है, भागा करने पे ऊपर क्या हो जाता है, अगर इसको हम काटेंगे तो एक मिलेगा ना, और जब इसको ऊपर हम ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा, तीन माइनस तीन हो जाएगा। बताया था ना कि अगर ऐसे रहता है भागा ए पे घात एन, तो क्या हो जाता है, ए के घात एम माइनस एन, भागा के केस में क्या होता है, माइनस हो जाता है। तो ये जब ऊपर गया तो माइनस हो गया, तो क्या बन गया, दो की घात शून्य बन गया। और जब दोनों को काटा गया था तो एक मिला था ना, तो यानी दो की घात वन ही तो हुआ। तो इस तरीके से हम जो है इसको चेक भी कर सकते हैं। अब हम लोग आगे देखते हैं। अब हम देखते हैं कि जैसे लिखा हुआ करड़ी में ए लिखा है, तो करड़ी में ए लिखा है तो यानी यहाँ पे दो है ना, करड़ी का मतलब ये दो है यहाँ पे। तो इसमें क्या होता है, इसके जो, जो यहाँ लिखा होता है उतने की इस पे घात एक बटे दो हो जाएगा। तो यही क्या हो जाती है, एक बटे दो। अगर यही ऐसे लिखा होता, तीन यहाँ होता ए, तो ए की घात ए बटे तीन हो जाता, ठीक है। तो जितना यहाँ पे जितने का ये क्या होता है लगा होता है, उतना ही इस पे एक बटे वो हो जाता है। अब जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, ए और बी दोनों पे आधा हो गया, क्योंकि इसका मतलब क्या होता है, जब भी करड़ी में लिखा होता है इसका मतलब इस पे घात आधे का है। तो इसको अगर हम अलग अलग लिख लें तो ये भी आधा लिख सकते हैं और ये भी आधा लिख सकते हैं। क्या होता है, अगर ए और बी है दोनों पे घात बराबर एम लगा हुआ है, तो इसको हम अलग से एम भी लिख सकते हैं और गुणे बी पे भी एम लिख सकते हैं। तो वही क्या है, इस पे दोनों पे घात ये है तो इसको अलग अलग लिख लिया। अब इसका मतलब क्या होता है, ये ऊपर देखिए इसका मतलब क्या है, रूट में, यानी करड़ी में है, और इसका मतलब है करड़ी में भी है। तो इसका मतलब इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं करड़ी में, ठीक है। तो इस तरीके से ये हो गया। अब ध्यान से देखिए एक और चीज, अब इसमें देखिए ए और बी पे घात कितना है, माइनस एम का है, यानी ए पे भी माइनस एम का घात है और बी पे भी माइनस एम का, यही तो मतलब हुआ, दोनों पे घात है ना। अब नीचे से जब ऊपर ले जाएंगे तो ये क्या बन जाएगा, बी पे घात एम बन गया, और ये ऊपर से नीचे आया तो ए की घात, अभी पीछे किया ना हमने, तो इससे हम क्या लिख सकते हैं, बी बटे ए पे घात एम का। यानी अगर क्या है इस तरीके से घात है तो ऊपर को क्या करें, हर को अंश बना दें, अंश को हर बना दें, तो ये क्या हो जाता है, धनात्मक हो जाता है। बदलने पे ये क्या हो जाता है, धनात्मक हो जाता है। अब ए की घात एक बटे एन लिखा है तो इसको हम क्या लिखेंगे, इस तरीके से लिख सकते हैं। एनथ इसका निकालेंगे ना, एनथ रूट इसका निकालेंगे ना, इस तरीके से, इस तरीके से हम इसको लिख सकते हैं ना। अब जैसे ये लिखा हुआ है ए पे घात है एम बटे एन का, तो इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं, ए पे घात एम गुणे ए बटे एन, अलग अलग भी तो लिख सकते हैं। अब इसमें क्या हो गया, जो ऊपर वाली घात है ये तो ए पे घात एम रह जाएगा, और जो ये वाली होती है घात, ये क्या हमने अभी देखा ना, जो ये वाली घात होती है वो इस तरीके से लिख दिया जाता है, तो यहाँ एन आ गया। अब जैसे लिखा हुआ है दो, ये है मान लिया नौ की घात है दो बटे तीन, तो नौ की घात दो बटे तीन को हम कैसे लिखेंगे, नौ पे घात दो और ये तीन जो यहाँ बटे होता है ये यहाँ पे आ जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से हम निकाल लेंगे। अब ये क्या हो जाएगा, इसका मतलब नौ गुणे नौ, और ये क्या करते हैं, जितना लिखा होता है उतने का इसमें जोड़ा हम बनाते हैं, तो यहाँ पे तीन का जोड़ा आना चाहिए, तीन तीन का। ठीक है, अब देखते हैं हम लोग आगे इसको। अब इसमें अगर लिखा हुआ है करड़ी में दोनों ए और बी पे लिखा है तो अब इसको अलग अलग भी ऐसे लिख सकते हैं। जैसे ऐसे लिखा है करड़ी में दो बटे तीन, तो इसको हम लिख सकते हैं करड़ी में दो बटे करड़ी में तीन, अलग अलग भी हम इसको लिख सकते हैं। अब ये कुछ फार्मूले हैं, इसको हम लोग देख लेते हैं। बीजी फार्मूले बीजगणित के हैं। तो A square minus B square का फार्मूला क्या होता है, A minus B A plus B. इसी तरह ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फार्मूला क्या होता है, A square plus B square plus two A B. इसी तरीके से A minus B whole square का फार्मूला क्या होता है, ए स्क्वायर प्लस, जहां यहाँ माइनस है बस यहाँ पे माइनस लगा देना है, यहाँ पे प्लस है तो यहाँ पे समझ लीजिए प्लस लगाना है, और बाकी तो ये दोनों क्या हो रहे हैं, सेम ही आते हैं। तो ये फार्मूला हम लोग याद रखेंगे, इसका आगे यूज भी है। अब हम लोग देख लेते हैं परिमेयीकरण, जिसको क्या बोलते हैं, रेशनलाइजेशन। हम ध्यान से हम लोग देखते हैं कि कभी भी जो है हर में हम क्या करते हैं, स्टैंडर्ड तरीका होता है, हर में कभी भी हम करड़ी में वैल्यू नहीं रखते हैं, कभी भी हम करड़ी में वैल्यू नहीं रखते हैं। तो हम क्या करते हैं, जैसे a प्लस बी है ना, इसका संयुग्मी संयुग्मी निकालते हैं, तो इसका संयुग्मी क्या होता है, कॉन्जुगेट जिसको बोलते हैं, ए माइनस बी होता है। तो इसमें यहाँ पे जो प्लस होता है इसका संयुग्मी हम निकाल से क्या करते हैं, ऊपर नीचे गुणा कर। अब जैसे कोई भिन्न है ए बटे बी, इसमें अगर ऊपर नीचे हम सेम से मल्टीप्लाई कर दें तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जैसे दो बटे तीन है, इसमें अगर तीन से ऊपर और तीन से नीचे गुणा कर दें तो तीन दूना छः और तीन त्रिका नौ, ये हो गया। फिर हम इसको काटेंगे, क्या मिलेगा हमको, तीन तीन दूना छः, तीन त्रिका नौ, यही हमको दो बटे तीन मिल गया ना। यानी अगर भिन्न में हम ऊपर नीचे सेम संख्या से गुणा कर दें तो भिन्न के मान में कोई परिवर्तन नहीं होता। तो इसी तरीके से अगर यहाँ पे ये है धन है तो हम इसके माइनस वाले से ऊपर नीचे गुणा करके इसको क्या करते हैं, परिमेयीकरण करते हैं, जिससे नीचे क्या हो जाए, नीचे हमारा ये खत्म हो जाए, करड़ी वाला जो है मैटर ही खत्म हो जाए। तो कैसे करेंगे, तो जैसे ये है ना, रूट में ए प्लस रूट में बी है, ये इसी के संयुग्मी से अगर धनात्मक है तो ऋणात्मक है, ऋणात्मक है तो धनात्मक, इसका संयुग्मी अगर धनात्मक है तो क्या हो जाएगा, ऋणात्मक से इधर, और इसी से ऊपर और नीचे हमने गुणा कर दिया। और नीचे वाला फार्मूला आप देखिए क्या बनता है, एक फार्मूला होता है ना, बताया था अभी, A square minus B square is equal to A minus B A plus B. तो ये क्या है, A plus B A minus B, यानी ये क्या हो जाएगा, इसका स्क्वायर और क्या हो जाएगा, माइनस इसका स्क्वायर। तो इसको ऐसे लिख सकते हैं ना, ए रूट ए का स्क्वायर माइनस रूट बी का स्क्वायर बराबर root A minus root B और root A plus root B, यही तो बना है, यही तो फार्मूला है यहाँ, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, नीचे गुणा होके यही तो आ जाएगा, नीचे क्या होके गुणा आ जाएगा, यही तो आएगा। अब इसका जब स्क्वायर ये हटेगा तो क्या बन जाएगा, ए माइनस बी, नीचे क्या बन जाएगा, ए माइनस बी। तो ऊपर क्या हो गया, ऊपर तो हमारा जो है करड़ी में आ सकता है, लेकिन नीचे क्या हो जाएगा, नीचे ए माइनस बी हो जाएगा, क्योंकि हमने क्या किया है, यही तो ए, ए रूट ए का स्क्वायर क्या होता है, रूट ए का अगर हम करें, इसका स्क्वायर करें तो क्या होता है, रूट का मतलब क्या होता है, एक बटे दो की पावर, तो एक बटे दो की पावर और इस पे दो की पावर है तो कट गया ना ये घात, तो ये आ गया हमारा। तो इस तरीके से हम इसको परिमीकरण करते हैं। अब जैसे ये है, इसका मान हमको परिमीकरण करना है तो क्या करेंगे, इसका धनात्मक है तो ऋणात्मक से हम गुणा कर देंगे, प्लस रूट थ्री, और इसके ऋणात्मक से हम ऊपर नीचे गुणा कर दें, root two minus root three, संयुग्मी से करते हैं ना, बताया था। और यहाँ पे हो जाएगा root two minus root three. अब ये बन गया A plus B A minus B, तो नीचे ऊपर को तो ऐसे ही रख देते हैं, एक से गुणा होगा तो यही होगा। अब ये ए स्क्वायर यानी रूट टू का स्क्वायर माइनस रूट थ्री का square, A square minus B square बन जाएगा ना, A plus B A minus B से, ये आ जाएगा root two minus root three, ऊपर का तो वैसे ही रहेगा, और रूट टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा, टू ही तो होगा, और रूट थ्री का स्क्वायर थ्री हो गया, माइनस थ्री हो गया। इसको ये किया, अब ये क्या हो जाएगा, root two minus root three, और यहाँ पे माइनस वन आ जाएगा, और यहाँ पे माइनस ऊपर आ जाएगा, तो इसका कोई मतलब ही नहीं रहेगा, ठीक है। थोड़ा एक टफ है लेकिन इसको आप लोग ध्यान से करें, ठीक है। तो इसी तरीके से हम लोग है नेक्स्ट वाला देख लेते हैं। इसमें भी क्या करना होगा, होगा सेम वही प्रोसेस करना होगा। अब यहाँ माइनस है तो इसके धनात्मक से, तो पहले इसको हमने लिख लिया ऐसे, अब इसके धनात्मक से गुणा कर दें ऊपर नीचे, ठीक। हमको नीचे बस क्या है, इसका ये चीज हटाना है, तो हटाना है तो इसके संयुग्मी से गुणा कर देते हैं। अगर यहाँ माइनस है तो धन वाले से ऊपर नीचे गुणा, ऊपर को तो ऐसे ही लिख देते हैं, और नीचे वाले में वही लग जाएगा A square minus B square formula, ठीक। और ऊपर वाला क्या आ जाएगा, root five plus root two, ये तो ऐसे ही रहेगा, और ये क्या हो जाएगा, फाइव आ गया और माइनस टू आ गया, रूट फाइव का स्क्वायर फाइव ही तो आएगा, और ये क्या हो गया, root five plus root two, और ये क्या हो जाएगा, पाँच में से दो गया तीन आ गया, यही इसका आंसर हो गया। अब जैसे ये है, इसमें भी इसी तरीके से करना होगा, ठीक है। इसको भी आप इसको देख लेंगे, इसमें क्या हो जाएगा, इसमें आप कर लेंगे आप लोग, मैं केवल बता दे रहा हूं। इस तरीके से माइनस रूट फाइव है, इसमें आप इसके बस कॉन्जुगेट से कर देंगे तो two root three plus root five, और इसी तरीके से two root three plus root five.
अब ये ऊपर वाला तो ऐसे हो जाएगा, ये A square minus B square formula आप लगा लीजिएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा इस तरीके से। इसी तरीके से इसमें क्या करना है, इसको भी ऐसे ही करना है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, तीन तो ऐसे रहेगा, ऊपर क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा इसके ऋणात्मक से, two root five minus three root two, और रूट नीचे क्या बन जाएगा, नीचे यही A square minus B square यानी टू रूट फाइव का whole square minus three root two का होल स्क्वायर, यही बन जाएगा। A plus B A minus B बनाना, इसी सेम इसके माइनस से गुणा किया तो ये ऐसे ही तो आ जाएगा, और इसको आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा। हम हम लोग आगे देखते हैं। अब हम लोग पहले सिंपल सिंपल क्वेश्चन देखते हैं। अब लिखा क्या है, 125 पे घात है दो बटे तीन का, हमारे पास चार ऑप्शन दिए हुए हैं, कैसे करेंगे। तो 125 की घात है दो बटे तीन, तो पहले हम 125 का क्या करते हैं, अभाज्य गुणनखंड। अभाज्य गुणनखंड क्या, पहले दो से तीन से ये सब अभाज्य संख्या से काटते हैं। तो पहले हम देखें पाँच छः सात एक आठ, ये तीन से नहीं कटेगा तो पाँच से पहले काटते हैं। तो क्या हो जाएगा, पाँच दूना दस, पचवम पच्चीस, फिर पाँच से काटेंगे पचवम पच्चीस, फिर पाँच से काट देंगे तो ये क्या बन जाएगा, पाँच गुड़े पाँच गुड़े पाँच। तो तीन बार अगर करते हैं गुणा तो क्या होता है, तीन की घात हो जाती है। अब इसमें क्या हो जाएगा, इसको हम लिख सकते हैं पाँच पे तीन की घात और इस पे दो बटे तीन की घात। तो हमने बताया था ना, घात पे घात जब होता है तो क्या होते हैं, आपस में गुणा हो जाते हैं। तो पाँच पे तीन की घात गुणे दो बटे तीन की घात। अब ये तीन की घात तीन की घात कट गई तो कितना आ गया, पाँच पे दो की घात। पाँच पे दो की घात मतलब पाँच गुणे पाँच, तो पचपन पच्चीस। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए हो गया। ठीक है, अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब क्या दे रखा है, एक बटे इक्यासी है, इस पे घात है माइनस तीन बटे चार का। अब देखिए ध्यान से देखिए, अगर एक पे घात चाहे निगेटिव हो या पॉजिटिव हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, इसको हम ऐसे ही लिख देंगे, एक बटे नीचे आ जाएगा। अब ध्यान देखने वाली बात है इसमें कि हमने बताया था ना कि अगर किसी नंबर पे घात निगेटिव नीचे होती है तो जब ऊपर हम लाते हैं तो ये क्या हो जाती है, धनात्मक हो जाती है। तो अब इक्यासी पे घात निगेटिव है ना, अगर इसको देखा जाए तो ये तो ऐसे ही तो बनेगा, एक पे घात इतना और इक्यासी की घात माइनस तीन बटे चार, तो एक का तो कोई मतलब नहीं है। इसको अगर ऊपर लेके आ जाएंगे तो क्या हो जाएगा, इक्यासी की घात तीन बटे चार, यही तो बनेगा, एक का तो कोई मतलब नहीं है। अब इक्यासी का जो है अभाज्य गुणनखंड हम कर लें, तो पहले किससे काटते हैं, तीन से, तीन दूना छः और तीन सत्ते इक्कीस, फिर तीन नवा सत्ताईस, फिर तीन त्रिका नौ, फिर तीन इक्यानवे तीन, तो कितना बन जाएगा, तीन गुणे तीन गुणे तीन गुणे तीन। तो चार बार अगर तीन को गुणा करेंगे तो क्या होगा, घात चार हो जाएगा ना, जितने बार गुणा करते हैं उतनी ही घात हो जाती है। तो अब इसको हम क्या लिख सकते हैं, इक्यासी को हम क्या लिख सकते हैं, तीन की घात चार, और इस पे भी घात कितने की है, तीन बटे चार की घात है। अब हमने बताया था ना घात पे घात होता है तो आपस में क्या हो जाते हैं, गुणा हो जाते हैं।
तो ये क्या हो गया, आपस में गुणा हो गया। अब चार ऊपर है, चार नीचे है, कट गया। अब कितना आ गया, तीन पे तीन की घात, तीन पे तीन की घात मतलब तीन गुणे तीन गुणे तीन, तीन त्रिक का नौ और त्रिक सत्ताईस। तो इसका जो राइट आंसर कौन सा बन जाएगा, ए बन गया राइट आंसर। अब हम लोग आगे देखते हैं। अब क्वेश्चन कह रहा है दो, ये यूपी टेट 2011 का है, दो पे घात आठ का वर्गमूल, वर्गमूल मतलब, मतलब इसका दो दो का इस पे क्या बनाते हैं, दो दो का इसमें जोड़ा बनाते हैं, तो वर्गमूल ये बनाते हैं। अब जैसे किसी भी संख्या का वर्गमूल अगर निकालना होता है तो उसका क्या हो जाता है, उस पर घात एक बटे दो की हो जाती है। तो इसी तरीके से दो पे आठ का अगर हमको वर्गमूल निकालना है तो क्या हो जाएगा, दो पे घात आठ तो रहेगा ही और उस पे घात एक बटे दो की हो जाएगी। अब ध्यान से देखिए, दो की घात एक बटे आठ है, और गुणे क्या होता है, घात पे घात क्या हो जाते हैं, गुणा हो जाता है, एक बटे दो है तो कितना हो जाएगा, दो चौक आठ। अब दो चौक आठ मतलब चार की घात हो गई, तो चार बार गुणा हो जाएगा दो का, तो कितना हो जाएगा, दो दूना चार दूना आठ दूनी सोलह। तो राइट आंसर इसका कौन सा हो जाएगा, हमारा डी हो जाएगा। ठीक है, अब ये क्वेश्चन देखते हैं, यूपी टेट 2011 में पूछ रखा है कि जीरो दशमलव जीरो दो का वर्गमूल क्या होगा। तो इसका वर्गमूल हमको निकालना है। ठीक है, तो वर्गमूल निकालने के लिए इसमें हम क्या करते हैं, जीरो दशमलव दो जीरो का हमको वर्गमूल निकालना है। तो कैसे करेंगे इसको देखते हैं हम लोग। ये क्वेश्चन रॉन्ग हो गया है, ये वर्गमूल नहीं, ये वर्ग निकालना है इसमें। ठीक है, जीरो पॉइंट जीरो टू का वर्ग निकालना है, तो जीरो पॉइंट जीरो टू इसका वर्ग निकालना है। तो वर्ग निकालना मतलब दो बार इसको गुणा करना है, जीरो पॉइंट जीरो टू गुणे जीरो पॉइंट जीरो टू। अब ध्यान से देखिए इसका तरीका क्या होता है, जो अंक होता है इस पॉइंट दशमलव को आप भूल जाइए, दो का गुणा दो में हो जाएगा, दो दूना चार। अब देखिए दशमलव कितने अंक के बाद लगा है, अगर इधर से हम देखें एक दो इसमें हो गया, एक दो इसमें हो गया, यानी चार अंक के बाद। और इसमें कितना एक ही अंक आ रहा है, तो एक जीरो बढ़ा लिया, दो जीरो बढ़ा लिया, तीन जीरो बढ़ा लिया। अब एक दो तीन और इसके बाद चार, यहाँ पे हमने क्या किया, दशमलव लगा दिया। अब देखेंगे आंसर कौन सा मैच कर रहा है इसमें, कौन सा वाला मैच कर रहा है इसमें, जीरो ए, एक दो तीन चार, तो चार कितना हो जाएगा, एक दो इसमें, एक दो इसमें, तो जीरो दशमलव जीरो जीरो चार इसमें कहीं आ रहा है, जीरो एक दो तीन चार पाँच आ रहा है इसमें, ये वाला इसमें यहाँ पे इसमें दशमलव था, तो ये हमारा जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब ये क्वेश्चन देखते हैं, जीरो दशमलव एक दो पाँच की घात है दो बटे तीन, इसका मान निकालना, यूपी टेट 2016 का क्वेश्चन है। तो हम कैसे करेंगे, तो इसमें दशमलव को आप भूल जाइए, पहले 125 का जो है आप क्या करें, अभाज्य गुणनखंड निकालिए। तो पाँच दूना दस, पचवम पच्चीस, फिर पचवम पच्चीस, फिर उसके बाद पाँच करने पाँच, तो पाँच पचवम पच्चीस, पच्चे एक सौ पच्चीस, यानी पाँच की घात कितनी आ गई, तीन आ गई, यानी पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच, तीन आ गई। अब ध्यान से देखिए, अगर तीन आ रहा है इसमें तो कितने अंक के बाद इसमें दशमलव होगा, एक दो तीन, तो सब में एक एक अंक के बाद लगा दें तो क्या हो जाएगा, अगर गुणा करेंगे तो क्या आ जाएगा, एक सौ पच्चीस, और जब इसमें क्या होता है अंक जितने होते हैं सब पे ये लग जाता है, तो यही तो मिल गया हमको, यानी दशमलव पाँच इसको हम लिख सकते हैं, क्या, क्या लिख सकते हैं, दशमलव एक दो पाँच को हम लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, दशमलव पाँच की घात तीन, तीन बार गुणा करने पे आ रहा है ना तीन। अब इसमें है जीरो दशमलव एक दो पाँच, कभी भी इसमें क्या ऐसे नहीं लिखते हैं, इसके आगे जीरो हम अपने मन से लगा देते हैं। इस पे घात है दो बटे तीन की, तो इसको हम लिख सकते हैं जीरो दशमलव पाँच, यहाँ पे जीरो लगा लेंगे, इसकी घात इस पे तीन की घात हो गई क्योंकि इसकी इसका मान कितना हो गया, ये हो गया, और इस पे भी घात दो बटे तीन की है। अब घात पे घात क्या होता है, हमने बताया था ना, गुणा हो जाता है, तो ये हो जाएगा तीन गुणे दो बटे तीन। अब तीन नीचे है, ये ऊपर का कट गया, तो कितना आ जाएगा जीरो दशमलव पाँच की घात दो, तो क्या हो जाएगा, दो बार पाँच का गुणा करना है, पच्चीस बन गया, पच्चीस बन गया तो क्या एक अंक के बाद दशमलव यहाँ लगा है, तो एक बार और दशमलव पाँच होगा ना, तभी तो तो यहाँ पे दशमलव यहाँ लगा दिया। तो कौन सा राइट आंसर हो जाएगा, इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। अब ये क्वेश्चन यूपी टेट 2011 में पूछ रखा है, बहुत इजी है। इसमें वर्गमूल निकालना है चौंसठ माइनस इसका क्या निकालना है, घनमूल निकालना है, तो यानी इसमें दो दो का पेयर बनेगा, इसमें तीन तीन का। अब देखें चौंसठ की बात करते हैं, तो चौंसठ का हम वो निकाल लें, क्या अभाज्य गुणनखंड कर लेते हैं, दो तिया छः, दो दूनी चार, फिर दो से सोलह दूनी बत्तीस होता है, दो से कट गया, फिर दो से आठ, फिर दो से दो चौक आठ, फिर दो से दो दूनी चार, फिर दो से दो इक्यानवे दो। कितने दो आ रहे हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, जितने आ, आ रहे हैं उतना घात हो जाएगा। अब इसको हम क्या लिख सकते हैं, चौंसठ को। अब ऐसे देखें तो चौंसठ का डायरेक्ट वर्गमूल याद होता है ना, आठ अठाएँ चौंसठ आठ हो जाता है, लेकिन इसको हम ऐसे कर लेते हैं। अब इसको क्या लिख सकते हैं, घात इतना है तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं चौंसठ पे एक बटे दो, और इसको क्या लिख सकते हैं, चौंसठ पे एक बटे तीन। जितना यहाँ लिखा होता है उतना ये क्या यहाँ दो छुपा होता है। अब इस पे क्या है, इसको दो की घात छः लिख सकते हैं ना, और उस पर एक बटे दो घात पे घात गुणा, फिर इस पे दो की घात छः, इसको एक बटे तीन, तीन दूना छः, दो तिया छः, तो कितना हो जाएगा, दो की तीन घात मतलब क्या हो जाएगा, दो दुड़े दो गुणे दो गुणे दो, दो दूनी चार दूनी आठ माइनस दो दूना चार, कितना आ जाएगा इसका राइट आंसर, इसका आंसर आ जाएगा फोर। ठीक है, तो इस तरीके से हो। अब ये क्या क्या है, ये बना रखा है, ये यूपी टेट 2011 में है, जीरो दशमलव जीरो जीरो आठ का इसका घनमूल, घनमूल मतलब ये, तो घनमूल इसका निकालना, यानी हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं minus zero point zero zero eight पे एक बटे तीन। अब ध्यान से देखिए, जब तीन की घात है मतलब एक बटे तीन की, तो मतलब इसको क्या करना है, एट का हम फैक्टर बना लें तो क्या बन सकता है, दो चौक आठ, इसमें दशमलव भूल जाइए, दो दूनी चार, तो क्या बनेगा, दो गुणे दो गुणे दो। अब कितने अंक के बाद दशमलव लग रहा है, एक दो तीन, और हमको तीन पार्ट में इसको क्या करना है, तोड़ना है, तो यानी दशमलव दो कर लें, फिर गुणे दशमलव दो कर लें, फिर गुणे दशमलव दो कर लें, तो क्या बन जाएगा, अगर इसको गुणा करेंगे तो आठ आ गया, दो दूनी चार दूनी आठ, और एक दो तीन अंक के बाद लग जाएगा दशमलव, तो यही चीज तो हमको मिल गया। यानी कहने का मतलब ये है कि इसको हम लिख सकते हैं माइनस जीरो पॉइंट टू की घात तीन लिख सकते हैं। किसको, इसको, क्योंकि क्या होता है, जब भी क्या होती है कोई संख्या अगर क्या है ऋणात्मक है, उस पर अगर घात क्या हो, तीन की हो या जो भी ऑड संख्या की हो, तीन पाँच, तो ये क्या होता है, ऋणात्मक ही मान आता है उसका। जितनी भी इसकी घात क्या हो, ऑड संख्या की हो, मतलब विषम संख्या की हो। तो जैसे माइनस एक पे अगर घात कर लें हम ऋणात्मक संख्या का, कोई भी मतलब इसमें विषम संख्या का अगर हम कर लें तो इसका मान ये आ गया। अब क्या है, हमने इसको लिख दिया ये, और इस पे भी घात कितनी की हो जाएगी, एक बटे तीन ना, क्यूब रूट इसका घनमूल निकालना है, तो ये तीन तीन घात कट गई, तो कितना आएगा, दस। ये आ गया हमारा इसका आंसर। तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, ये हमारा बी हो जाएगा। अब ये क्वेश्चन आप देखें यूपी टेट 2013 में पूछ रखा, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। इसमें क्या है, वर्गमूल के अंदर वर्गमूल निकाल रखा है, तो इसको हम कैसे करेंगे, ध्यान से देखिए। 52 है, फिर प्लस 144 है। तो पहली बात तो 144 का ये क्या है, पहले यहीं से सॉल्व करते हैं लास्ट से, इसका वर्गमूल निकालते हैं तो 12 आता है, 12 आप निकाल सकते हैं। वर्गमूल में आपको याद रखना है कि वर्गमूल निकालते समय दो दो का हम क्या बनाते हैं, दो दो का जोड़ा बना के एक बाहर निकाल लेते हैं, ठीक है। तो ये ऐसे अगर करें तो इसको ऐसे बन जाएगा, ये बारह गुणे बारह अंदर आ जाएगा, इसका एक जोड़ा निकाल लिया तो ये बारह बाहर आ जाएगा। तो अब ध्यान से देखिए, 248 धन, ये हो गया बावन धन, अब 144 का वर्गमूल निकाला तो हमने क्या लिखा, 12 लिख लिया। अब जब 12 हो जाएगा तो यहाँ पे अब क्या करेंगे, इसको फिर आगे हम एक स्टेप बढ़ाते हैं, तो 248 धन, अब बावन और 12 मिलके कितने हो जाएंगे, ये चौंसठ हो जाएंगे, ठीक। अब हम चौंसठ का वर्गमूल निकाल देंगे, तो चौंसठ का वर्गमूल क्या होता है, आठ होता है, आठ अठाए चौंसठ होता है ना, वर्गमूल ये आठ हो गया। अब इसको भी जोड़ेंगे, तो इसको जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा, दो सौ छप्पन। अब दो सौ छप्पन का वर्गमूल कितना होता है, सोलह होता है। अब निकाल के आपको बता ही देता हूँ, दो सौ छप्पन का वर्गमूल निकालना हो तो दो दो का जोड़ा कैसे बनाते हैं, तो दो इक्यानवे, फिर दो दूनी चार, दो अट्ठे सोलह, ये बन गया। फिर दो छक बारह, दो चौक आठ, फिर दो से दो तिया छः, दो दूनी चार, फिर दो सोलह दूनी बत्तीस होता है ना। फिर किससे काटेंगे, फिर इसको हम फिर दो से काटते हैं, तो दो अठे सोलह, फिर दो से दो चौक आठ, फिर दो से दो दूनी चार, फिर दो इक्यानवे। अब ध्यान से देखिए क्या करते हैं, जब ये वर्गमूल के फॉर्म में होता है, इसका वर्गमूल निकालना है ना, तो दो का एक जोड़ा बना दिया, दो का एक जोड़ा बना लिया, दो का एक जोड़ा बना लिया, दो का एक जोड़ा बना लिया, तो दो जितने जोड़े बनते हैं उसका एक मान के हम इसको करते हैं। तो एक इससे मिलेगा, एक इससे मिलेगा, एक इससे मिलेगा, एक इससे मिलेगा, तो वर्गमूल क्या आ गया, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह। तो दो सौ छप्पन का वर्गमूल कितना आएगा, सोलह। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। ठीक है, अब हम लोग आगे, अब ये क्वेश्चन देखते हैं, ये यूपी टेट दो हज़ार तेरह में पूछ रखा है, तो इसको कैसे करेंगे, इसमें दे रखा है, इसी को हम यहीं से लेते हैं। अब देखिए ध्यान से, यहाँ पे a plus B A minus B के फॉर्म में दिया है, तो फार्मूला हमने देखा था ना कि a प्लस बी अगर दिया होता है और a माइनस बी दिया होता है, तो जो पहली वैल्यू होती है उसको ए स्क्वायर कर देते हैं और दूसरी वैल्यू को माइनस करके बी स्क्वायर। अब इसको सॉल्व करेंगे तो क्या करेंगे, ये ए बन गया, ये बी बन गया, तो कैसे लिखेंगे, रूट सेवन का स्क्वायर, ए स्क्वायर माइनस लगाते हैं और बी का स्क्वायर, ए हमारा रूट सेवन है और बी हमारा रूट सिक्स है, तो ऐसे लिख लिया हमने, और धन दो सौ जो है इसको यहाँ लिख लिया। अब इस, इस जब इसका क्या करेंगे, जब वर्गमूल निकालेंगे उस पर घात दो की होती है तो क्या सेवन ही आ जाएगा और यहाँ पे माइनस छः आ जाएगा और प्लस दो सौ आ गया। अब इसको हम सॉल्व करेंगे, तो जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा इसका आंसर, इसका जो आंसर आ जाएगा क्या आ जाएगा, सात में से छः चला गया, एक आ गया और धन दो सौ, तो कितना आ गया दो सौ एक। तो राइट आंसर इसका कौन सा आ जाएगा, ए, हमारा दो सौ एक। अब ये क्वेश्चन है, हमने देखा था ना कि अगर घात पे घात कितना भी हो जाए, घात पे घात हो तो सब घात आपस में क्या हो जाते हैं, गुणे हो जाते हैं। ठीक, अब इसी तरह माइनस दो पे घात है, माइनस वन माइनस वन, और एक चीज़ याद रखिएगा कि माइनस का गुणा अगर माइनस में होता है तो क्या आता है, धनात्मक आ जाता है। या ये भी कह सकते हैं कि अगर ऋणात्मक गुणा, ऋणात्मक का गुणा क्या हो, अगर सम बार आए, सम बार आए तो धनात्मक आता है, और ऋणात्मक का गुणा अगर जो है विषम बार आए, विषम बार, तो क्या होता है, ऋणात्मक ही आता है। अब इसको पहले हम क्या करते हैं, घात पे घात है, पहले हम गुणा करके इसको लिखते हैं, तो क्या हो जाएगा, माइनस एक का गुणा फिर माइनस एक में होगा, ये ब्रैकेट में लिखा जाएगा माइनस एक में और फिर माइनस एक में, सबका गुणा क्या है एक दूसरे के साथ, एक दो तीन चार, चार बार गुणा हो रहा है। अब ध्यान से देखिए यहाँ पे ऋणात्मक एक दो तीन चार, जब ऋणात्मक क्या है गुणा जो है सम बार आए तो चार बार आ रहा है तो क्या मिलता है हमको धनात्मक, तो यानी माइनस दो की घात एक हो जाएगी, माइनस एक गुणे माइनस एक प्लस एक, माइनस एक गुणे माइनस एक प्लस एक, तो अब प्लस एक प्लस का गुणा, तो यही पता है ना माइनस माइनस का गुणा क्या होता है धनात्मक, तो इनका गुणा करेंगे तो धनात्मक और इनका गुणा करेंगे तो धनात्मक, और धनात्मक धनात्मक का गुणा तो धनात्मक ही होता है, तो क्या हो जाएगी माइनस दो पे घात एक मतलब माइनस दो, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा ए हो जाएगा। अब ये क्वेश्चन करते हैं, ये यूपी टेट 2017 में पूछ रखा है कि इसका वर्गमूल निकालना है, किसका, सात धन दो रूट दस, इसका हमको क्या निकालना है वर्गमूल निकालना है। तो वर्गमूल निकालना मतलब वर्गमूल मतलब इसको वर्गमूल के रूप में लिखा जाएगा, ठीक, ये हमारा इस तरीके से। अब ध्यान से देखिए कि इसको हम कैसे करेंगे, वर्गमूल अगर हमको निकालना है। अब इसको हम अगर तोड़ना चाहें तो पहले आप ऐसे रहने दीजिए, सात को हम अगर तोड़ें और रूट दस को हम तोड़ें तो रूट दस को अगर हम तोड़ते हैं तो दो गुणे पाँच हो जाएगा, ठीक, दो गुणे पाँच हो जाएगा। सात को तोड़ेंगे तो सात को हम लिख सकते हैं, सात को पाँच धन दो लिख सकते हैं, ठीक है। तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, पाँच धन दो, और पाँच जो होता है रूट फाइव का स्क्वायर, तो इसमें थोड़ा सा ट्रिक लगाना है, तो रूट फाइव का स्क्वायर और धन, हम इसको किसको, इसको हम तोड़ रहे हैं, रूट सात को हम तोड़ रहे हैं, जैसे अगर तोड़ना हो तो हम इस तरीके से सात को अगर तोड़ना हो तो रूट फाइव का स्क्वायर धन रूट टू का स्क्वायर, आगे क्या होता है रूट हट जाएगा तो फाइव प्लस टू क्या हो जाएगा सेवन ही तो मिलेगा। तो इसको हमने क्या किया इस तरीके से दो पार्ट में तोड़ दिया, किसको, सात को। उसके बाद क्या होता है A square plus B square plus two into A, A हमारा रूट फाइव हो गया इंटू बी रूट टू हो गया, A square plus B square plus two A B के फॉर्म में हमने क्या किया इसको चेंज कर दिया। अब रूट टेन को हम क्या लिख सकते हैं, root five into root two, अलग अलग लिख सकते हैं ना, तो वही चीज़ हमने लिख दिया। अब ये फार्मूला किसका बन जाएगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ए क्या है हमारा रूट फाइव है, root five plus root two का होल स्क्वायर। तो root five plus root two का अगर होल स्क्वायर करेंगे और इस पे क्या है तो हमको क्या मिल जाएगा, ये हमको मिल जाएगा इसका root five plus root two का इस तरीके से होल स्क्वायर ये बन गया ना, ये सॉरी ये होल स्क्वायर बन जाएगा, root five plus root two का होल स्क्वायर, क्योंकि ये फार्मूला क्या बन गया, A square plus B square plus two A B, यानी ए प्लस बी का होल स्क्वायर। अब स्क्वायर रूट इससे कट जाएगा तो क्या मिलेगा हमको, जैसे यहाँ पे क्या है root five plus root two का होल स्क्वायर, और ये क्या होता है स्क्वायर रूट स्क्वायर से कट जाएगा तो कितना आ जाएगा root five plus root two. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, root two plus root five का है या root five plus root two, ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अभी हमारा क्वेश्चन है ctet 2014 में पूछा है, इसमें है घनमूल निकालना है 500 और गुणे घनमूल है 16 का, इसका मान निकालना है। तो इसको हम कैसे करेंगे, तो इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, इसको सॉल्व करते हैं। ठीक है, तो इसको सॉल्व अगर करना हो तो घनमूल अगर निकालना है तो हम कैसे करेंगे, 500 है तो 500 को हम लिख सकते हैं पाँच गुणे सौ, सौ को हम क्या करें तोड़ लेते हैं, या इसको हम ये भी कर सकते हैं ना, दोनों जब क्या है घनमूल में है तो इसको हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं, जैसे रूट ए गुणे रूट बी अगर लिखा है तो हम इसको ए इंटू बी भी लिख सकते हैं। तो इसको हम दोनों को अगर कंबाइन कर दें तो ऐसे लिख सकते हैं 500 गुणे सोलह, तो सोलह पच्चीस कितना होता है अस्सी होता है, और इसके बाद एक दो दो शून्य और हमने अस्सी हो गया, तीन हमने ये, ये हो गया। अब इसका क्या निकालना है, घनमूल निकालना है, किसका, आठ हज़ार का घनमूल निकालना है। ठीक है, तो ध्यान से देखिए आठ हज़ार का अगर घनमूल निकालना है तो इसका मतलब हम ऐसे भी तो कर सकते हैं, आठ हज़ार को आठ गुणे एक हज़ार। ठीक है, एक हज़ार का अगर घनमूल निकालना होता है तो क्या हो जाएगा, तीन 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 जीरो का वो बना लेते हैं पेड़, दस गुणे दस गुणे दस, तो तीन का जोड़ा बना के एक हम इसमें बाहर निकालेंगे तो दस मिल जाएगा। आठ का अगर बनाएंगे तो दो दूनी चार दूनी आठ, ये बन गया ना इसका घनमूल। एक हम एक जोड़ा निकाल लेंगे तो दो मिल गया हमको। तो इसको अगर सॉल्व किया क्या मिला हमको, दो इसका आठ का दो मिल गया और इसका दस मिल गया, तो दस दूना बीस, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, बीस हो जाएगा। ठीक है, तो हमारा बी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। Thanks for watching this video. Channel को लाइक और सब्सक्राइब करें ताकि मैं इसी तरीके से आप लोगों के लिए वीडियोस लेकर आता रहूँ।